वेडिंग सीजन शुरू है तो मैंने सुचा कि हल्दी के लिए जूलरी बनाया जाए बट इस बार हम रेगुलर फ्लावर्स का यूज नहीं करेंगे हम कार्टबोर्ड और वूलन थ्रेड के हिल्प से बनाएंगे हल्दी वाली जूलरी तो सबसे पहले हमें कार्टबोर्ड का एक सॉकल कर लेना है इसके बाद हम सॉकल के मिडिल में होल बना लेंगे क्रियेटिव आर्ट रिलेटेड वीडियो उसके लिए मुझे सब्सक्राइब कर लेना और इसके फाइनल लुक के लिए वीडियो को इन तक शरूर देखना नाव यूज करते हैं आई पीन का इसको कट करके हम छोटा बना लेंगे देन इसे हमारे कट किये हुए सॉकल पे स्टिक कर लेंगे स्टिक करने के लिए मैं फेवी बॉन्ड का यूज कर रही हूँ हमें टोटल फाइव पीन्स लोवर एरिया में स्टिक करनी है और एक पीन अपर एरिया में स्टिक करनी है ये वाला पोशन में बिंदी के लिए बना रही हूँ नव वूलन थ्रेट से इसे पुरा कवर कर लेते कर लेंगा है कर दो कर दो इसे इन्हांस करने के लिए मिडल में स्टिक करी हूँ कावरी शेल और पूरे सर्गल के राउंड में स्टिक करूंगी हाफ कट पॉल्स मिडल थे सकते हुँएदिय। और दोस्थें मेरे पास यह जुमका बेस जो कि मैंने शॉप से खरीदा था इसे भी हम वूलन थ्रेट के इल्प से कवर कर लेंगे बाहँ बाहँ झाले कर दो दो आएफ दो कि मैंने शॉप से कर दो कि मैंने शॉप से खरीदा था इसे जो आएब्स से खरीदा कर दो दो आएब्स झाल झाल इसके बेस में हमें स्टिक करने हैं हाफ कट पर्स इसी तरीके से मैंने पूरे बेसेस बना लिये हैं बस एरिंग वाले पार्ट को थोड़ा सा छोटा बनाया है बिन्दी वाले पोशन में मैंने अपन डाउन दोनों साइड्स में आई पीन्स अटाच किया हैं इरिंग वाले पार्ट में मैंने सिर्फ नीजे के साइड में ही आई पीन्स अटाच किया हैं नाव हमें आई पीन में पॉल को इंसर्ट करना है और दूसरा वाला एंड क्लोस कर देना है ऐसे टोटल मैंने पाच बनाए है नाव यूज करते हैं सबसे छोटे जंप रिंग का क्यूंकि मेरे पास इतने छोटे जंप रिंग अवेलेबल नहीं थी तो मैंने आई पीन से इसे कट कर लिया इसे पॉल में इंसर्ट करना है और हैंक करना है हमारे बिंदी के साथ ऐसे वाले टोटल फाइव हमें अटाच कर लेने जरेग झाले चाच कर लेपने पास आए नहीं करना अ में हमेड़ कर दो आए जाए आई झाल झाल अगेन वही प्रोसेजर रिपीट करनी है आई पीन में हमें पॉल को इंसर्ट करके उसका एक एंड क्लोस कर लेने ऐसे पॉल्स हमें बहुत सारे बना लेने हैं नाव इन्हें हम बिंडी के साथ अटाच करेंगे और एक चेन बना लेंगे इसके जगह आप पॉल चेन का भी उस कर सकते हों क्लोस कर सकते हैं लास्टली हुक को भी अटाज कर लेते हैं आट बिन्डी बनकर रेडियो चुकी है चलो बनाते हैं इयरिंग्स इनको बस हमें जॉइन करना है इयरिंग के पार्ट में हम आई पीन को इंसर्ट कर देंगे देर इसे इंसर्ट करना है जुमका बेस में और नीचे से थोड़ा सा पोर्शन हम कट कर लेंगे इसमें एक चोटा और एक बड़ा पल हमें इंसर्ट करना है और एंड को close कर दें वाक्सिंग स्ट्रिप कम एक छोटा सा सर्कल कट करे हूँ इसमें एरिंग स्ट्ड को इंसर्ट करके हमारे एरिंग के साथ अटाच कर लेना है इसे फिनिश कर लेते हैं रबर स्टॉपर लगा के लास्ली बना लेते हैं निकपिस सेम जंपरिंग हम यूज करेंगे देन पाच्चों पार्ट्स को हम एक साथ कनेक कर लेंगे आप जाच्चों पार्ट्चों पार्ट्स कराच्चों में जंपर को हमारे जंपर को ढ़र भार्ट्स करेंगे झाल झाल लास्टली चेन को भी अटाच कर लेते हैं और हमारा हल्दी सेट रेड़ी उचुका है बिलीब नहीं हो रहा है कि ये वेस्ट कार्टबोर्ट से बनाएं चलो भी से ट्राइ भी करके देखते हैं सीरियसली खुद की बनाई हुए जूल्दी पहनने में अलगी मजा है आपको भी ये जूल्दी पसंद आई हो तो आगे भी ऐसी आर्ट रिलेटेट वीडियो के लिए मुझे सब्सक्राइब कर लेना मिलता है अगले वीडियो में एक नए क्रेटिविटी के साथ तब तक के लिए टेक केर और थांक्स पॉर वाच्छिंग झाल